Hey guys welcome to our video. आज की वीडियो में हम बात करेंगे ATC के बारे में। ATC क्या है? Air traffic control. English language को हम डिस्कस कर रहे हैं। Lecture-2 हमने इसके बारे में डिस्कस कर लिए हैं। आज हम बात करेंगे Lecture-3 में। तो Lecture-3 में हमारे पास आज नया टॉपिक है स्पॉटिंग एरर्स। अब हमें क्या करने हैं? एरर्स फाइंड करने हैं, ठीक है। तो एरर्स कैसे फाइंड करने हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट लिख रखी है, आप लोग पढ़ सकते हो। In the following questions some of the sentences have errors और सम आर करेक्ट। आपके पास कुछ एक मैंने एग्जांपल्स दिए हैं, उसमें से क्या है कि कुछ एक सेंटेंस कम्प्लीटली सही है, कुछ एक में एरर है। तो हमें बताना है कि कौन से पार्ट में एरर है या किस पार्ट में एरर नहीं है। फॉर एग्जांपल फर्स्ट में आप देखो मैंने क्या बोला है, फर्स्ट ए में क्या बोल रखा है, पूरा सेंटेंस एक बार मैं पढ़ती हूँ। I could not answer to the question, ठीक है, ये पूरा सेंटेंस है यहाँ से लेके यहाँ तक। अब बताओ I could not में एरर है या आंसर टू में एरर है या the question में एरर है या डी, कोई एरर ही नहीं है सेंटेंस में। तो आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो इसके लिए आपका टाइम स्टार्ट होता है, 5 सेकंड दिए गए हैं आपको, आप फटाफट अपना आंसर गेस कर लो। The time starts now. आप लोगों का टाइम खत्म हुआ। यहाँ पे एरर है, एरर कहाँ पे है? एरर बी पार्ट के अंदर है। बी पार्ट में एरर कैसे है? यहाँ पे टू का कोई काम ही नहीं है, टू तो आना ही नहीं चाहिए। रिपीट सेंटेंस को बोल के देखो, I could not answer the questions या I could not answer to the questions, तो टू का तो कोई काम ही नहीं है, तो ये टू क्या है हमारे पास एक्स्ट्रा, तो इसको तो ओमिट कर देना चाहिए ना, तो इसलिए यहाँ पे एरर है। अब आ जाओ सेकंड क्वेश्चन पे। तो सेकंड क्वेश्चन को आप फटाफट क्या करो, आप लोग रीड करो, आपके 5 सेकंड शुरू होते हैं अब। The times up guys. यहाँ पे एरर है या नहीं है? बिल्कुल यहाँ पे एरर है। एरर आप लोगों का क्या है? सी पार्ट में आप लोगों का एरर दे रखा है। सी पार्ट में एरर कैसे है? यहाँ पे आई की जगह कुछ और आना चाहिए। देखो सेंटेंस पढ़ते हैं, your husband does not believe that you are older than I, no you are older than me. Me होता है ना सेंटेंस बोल के देखो, तो यहाँ पे आई की जगह पे क्या आना चाहिए? मी। तो सी पार्ट में क्या है? एरर। आ जाओ थर्ड क्वेश्चन पे। तो थर्ड क्वेश्चन को करो, आपके 5 सेकंड शुरू हो चुके हैं। टाइम खत्म। तो यहाँ पे एरर है या नहीं है? बिल्कुल यहाँ पे एरर है। आपका ए के अंदर ही क्या एरर है? यहाँ पे एक वर्ड मिसिंग है। क्या वर्ड मिसिंग है आप लोगों का? यहाँ पे सेंटेंस को पढ़ के देखो, यहाँ पे मेरे ख्याल से हैव आना चाहिए ना। अब पढ़ो, पहले हैव के बिना पढ़ो। The 2 years passed since my cousin died. 2 years have passed, have आएगा ना सेंटेंस में, तो यहाँ पे क्या है? एरर। फोर्थ क्वेश्चन को रीड करो। फोर्थ क्वेश्चन के लिए आपका 5 सेकंड शुरू हो चुके हैं।
Time's up guys. यहाँ पे भी ए पार्ट में एरर है। ए पार्ट में क्या एरर है? यहाँ पे एम की जगह कुछ और आना चाहिए। सोचो एम की जगह पे यहाँ पे क्या आएगा? एम की जगह पे यहाँ पे आना चाहिए हैव बीन, तो ये एरर हो गया ना। I have been learning English, I am learning English for ten years, ये क्या हुआ? ठीक है ना। तो आ जाओ फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन के लिए आपका टाइम स्टार्ट हो चुका है। टाइम्स अप गाइस। यहाँ पे एरर अगेन है। The property was divided among the two brothers, क्या होता है? बिटवीन द टू ब्रदर्स नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पे एरर क्या है इस पार्ट में, यहाँ पे क्या आना चाहिए? बिटवीन आना चाहिए। ठीक है, तो आ जाओ यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन पे। सिक्स क्वेश्चन के लिए आपके पाँच सेकंड शुरू हो चुके हैं। टाइम्स अप गाइस। यहाँ पे देखो, पढ़ो, do you know how old were you when you came here. यहाँ पे भी सेकंड चल रही है पास्ट में, यहाँ पे भी क्या है पास्ट में चल रहा है। सेंटेंस में कोई गलती है आप बताओ? कोई गलती नहीं है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या है? ऑप्शन डी, नो एरर, कोई एरर ही नहीं है। सेवन्थ क्वेश्चन पे आ जाओ। सेवन्थ क्वेश्चन के लिए आपका टाइम स्टार्ट हो चुका है, पाँच सेकंड दिए गए हैं आपको। टाइम्स अप गाइस। यहाँ पे बिल्कुल छोटा सा बच्चा भी बता देगा क्या गलती है। यहाँ पे गलती है बी पार्ट के अंदर, यू के साथ कभी भी इज नहीं आता, यू के साथ क्या आता है हमेशा आर। ठीक है, एट्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं। एट्थ क्वेश्चन में क्या दिया गया है रीड कीजिए, पाँच सेकंड के अंदर आपको आंसर बताना है। टाइम्स अप गाइस। यहाँ पे आपका ए ऑप्शन करेक्ट है। कैसे? यहाँ पे फोर की जगह पे ऑफ आना चाहिए ना। पढ़ो sentence, it's arrogant of you to assume you'll win every time. ठीक है, तो यहाँ पे कुछ एक आपके क्या दिए थे, मैंने एग्जाम्पल दिए थे किसके, स्पॉटिंग एरर्स के। यहाँ पे मेरे पास और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, बट टाइम की कमी के कारण वो अभी मैं इस वीडियो में नहीं करवा पा रही हूँ। वो प्रैक्टिस के लिए हैं, अगर आप लोग एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैं उसके लिए आपको बता दूंगी। ठीक है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं आपको वीडियो कैसी लग रही है, कुछ आपकी हेल्प हो पा रही है या नहीं। ठीक है, thank you guys for watching my video.